प्राचीन समय से हम देखते और सुनते आ रहे हैं कि जब भी किसी व्यक्ति की मित्ति होती है तो उसके सव को समसान ले जाते वक्त उसके परीजन राम नाम सत्य है ये बोलते हैं इस तरह बोलते हुए नितक के सरीर को समसान भूमी के और ले जाते हैं परन्तु ये बोलने का असल उद्देश से कुछ ही लोग को जानते हैं बाकी तो बस ऐसे ही इस परंपरा का पालन कर रहे हैं हिंदू धर्म में के जाने वाले संसकारों के पीछे धार्मिक और वैग्यानिक कारण बताए गये हैं आगे हम इस वीडियो में आपको बताते हैं कि सवयत्रा में सामिल लोग राम नाम सत्य है क्यों बोलते हैं नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका आपके अपने चैनल टोटल ज्यान टिप्स में आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज इस वीडियो को लाइक करें और ज्यादा से ज्यादा सेर करें और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें साथी बेल आइकन को दबा दे ताकि हमारे हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको पहले मिले मृतक के सव यात्रा के समय लगाई जाने वाले राम नाम सत्य है कि नारे की संबंद में महाभारत के पात्र धर्मराज इदुष्टिर ने एक स्लोक के माध्यम से इसे समझाया था जिसका अर्थ है मृतक के प्रियजन मृतक को जब समसान ले जाते हैं तब कहते हैं राम नाम सत्य है परन्तु जैसे ही घर लोटते हैं तो राम नाम सत्या को भूल कर मौमाया में लिप्थ हो जाते हैं मितक के घर वाले सबसे पहले मितक के धन संपत्ती को सम्हालने की चिंता में लग जाते हैं धर्म राज इदुष्टिर के कहने का तात्पर्य था कि भले ही हम अपने प्रियजनों को कितना भी प्रेम करें पर उनके मरने के बाद सेश परिजन बस संपत्ती को ही चाते हैं इससे बढ़कर और अधिक आश्चरे क्या हो सकता है दरसल सवयात्रा में राम नाम सत्य है या बोलकर मितक को सुनाना नहीं होता है बलकि साथ में चल रहे परिजन मित्र और वहां से गुजर रहे लोग इस तत्य से परिचित हो जाए कि राम का नाम ही सत्य है साथ ही जब मनुष से राम का नाम लेगा तब ही उसकी सद्गती होगी इसलिए इसका मकसद या करकर परंपरा सुरू की गई थी कि मितक के मरने की पीछे जब मनुष से इतना लड़ते हैं उसकी संपत्ती के लिए इतना वाद विवाद करते हैं और संपत्ती का बटवारा क चाहिए कि जिस प्रकार स्री राम को भी यह धरती छोड़कर जाना पड़ा था उसी तरह इंसान को भी यह धरती छोड़कर जाना ही पड़ेगा इस दुनिया में सिर्फ स्री राम ही सत्य है मान्यता है कि इनी सब कारणों की वज़ा से सवयात्रा में बोलते हैं स्री राम नाम सत्य है तो दोस्तो हमारे ये वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट कर बताए साथी वीडियो को लाइक करें और ज्यादा स्यार करें और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें साथी बेल आइकन को दबा दे ताकि हमारे हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहले पहुँचे ताकि आप हमारे वीडियो का लाव उठा सकें ठैंक यू धन्यवाद